नमस्कार, मैं अंजलि रावत और आप देख रहे हैं ACC NEWS TODAY. Bihar सरकार द्वारा नई शिक्षा नियमावली में संशोधन के विरोध में शिक्षक अभ्यर्थियों का प्रदर्शन जारी है। पटना के जेपी गोलंबर से लेकर डाक बंगाल चौराहा तक अभ्यर्थियों ने खूबी हल्ला बोला। नीतीश सरकार के विरोध में अभ्यर्थियों ने आज से महाआंदोलन का आगाज कर लिया है। होने वाले इस प्रदर्शन को लेकर पटना प्रशासन ने भी पहले से तैयारी कर रखी थी। जैसे ही भीड़ डाक बंगाल चौराहे पर पहुँची, पुलिस ने लाठीचार्ज करना शुरू कर दिया। पुलिस ने शिक्षक अभ्यर्थियों को बेरहमी से दौड़ा दौड़ा कर पीटा। जानकारी यह भी मिल रही है कि पटना के गांधी मैदान से भड़काऊ भाषण देने के आरोप में कई छात्र नेताओं को गिरफ्तार किया गया है। सभी चेक पोस्ट पर मजिस्ट्रेट की तैनाती है। शांति व्यवस्था बनाए रखने के लिए भारी सुरक्षा बल तैनात किया गया है। डोमिसाइल नीति हटाने के खिलाफ आंदोलन कर रहे शिक्षक अभ्यर्थियों को लेकर शिक्षा विभाग ने पहले ही कमर कस ली है। शिक्षक नियुक्ति नियमावली के विरोध में प्रदर्शन करने वाले हर अभ्यर्थी पर पैनी नजर रखी जाएगी। वीडियो शूट करके ऐसे लोगों को पहचानने की कोशिश की जाएगी और उनके खिलाफ सख्त कार्रवाई होगी। इस संबंध में सभी जिला शिक्षक अभ्यर्थियों को आदेश जारी कर दिया गया है। बता दें कि अभी Bihar में एक दशमलव सात जीरो लाख शिक्षकों के पदों पर भर्ती के लिए आवेदन मांगे जा रहे हैं। यहाँ की नीतीश सरकार ने पिछले दिनों शिक्षक बहाली नियमावली में संशोधन कर अभ्यर्थियों के Bihar का स्थायी निवास होने की अनिवार्यता को हटा दी। नीतीश कैबिनेट में शामिल एक मंत्री ने यह भी कह दिया था कि इस नियम के आने से Bihar में शिक्षकों को गुणवत्ता में सुधार होगा। उसके बाद नीतीश सरकार के इस फैसले से Bihar अभ्यर्थी नाराज हैं। उनका कहना है कि दूसरे राज्यों के कैंडिडेट के लिए भर्ती खोलने से उनका हक मारा जा रहा है, क्योंकि अन्य राज्यों में ऐसे नियम है कि सिर्फ वहीं के कैंडिडेट भर्ती प्रक्रिया में शामिल हो सकते हैं। ऐसे में Bihar के अभ्यर्थियों का कहना है कि अगर दूसरे राज्य के लोगों को वहां मौका नहीं दिया जाता तो फिर Bihar में ऐसा क्यों हो रहा है।